नमस्कार। बृहस्पति और Mangal ki yuti किस तरह के फल विशेष और प्रभाव देती है, इसकी चर्चा लेकर हम आपके समक्ष यहाँ उपस्थित हैं। शुरुआती स्तर से ही व्यक्ति अगर ये मालूम कर ले कि ये युतियां किस तरह के प्रभावों को जीवन में परिलक्षित करने वाली होती है। इस नवग्रहीय व्यवस्था में दो महत्वपूर्ण ग्रह हैं, बृहस्पति और मंगल। एक पराक्रम के अधिपति तो दूसरे वृद्ध ग्रह विश्लेषण के अधिपति। भीतर पांडित्य देते हैं, यानी कि किसी भी विषय की एक वृहद जानकारी देने का कार्य करते हैं। पूरी कुंडली के भीतर जिन्हें सबसे अधिक कारकत्व प्राप्त है वो है बृहस्पति। और वहीं आप देखें कि जो शोणित लगातार बह रहा है, जो रक्त लगातार शरीर के भीतर बह रहा है, उसका कारकत्व और उसका पूर्ण रूपेण आधिपत्य किसी को प्राप्त है वो है मंगल। यानी कि यूनिक क्वालिटी के साथ में जो रक्त हमारे भीतर चलता है, जिसका आज भी विज्ञान अभी तक विकल्प नहीं ढूंढ पाया है। विज्ञान ने भले कितनी ही तरक्की कर ली हो, किंतु आज भी रक्त की एक बूंद भी बनाने में विज्ञान सक्षम नहीं हो पाया है। ये है यूनिक क्वालिटी मंगल की, जो कि पराक्रम के द्योतक हैं। ग्रहों में जहां पे सूर्य राजा हैं तो मंगल आप देखें कि सेनापति हैं। सेनापति कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखता, किंतु बृहस्पति सामंजस्य स्थापित करके चलाने का कार्य करते हैं। व्यक्ति के भीतर जैसे जैसे ज्ञान की गंगा प्रस्फुटित होती है, जैसे जैसे ज्ञान का अविरल प्रवाह उसके जीवन के भीतर उतरने लगता है, उसकी सोच और समझ के दायरे विकसित होने लगते हैं। मंगल जहां सेकंड हाउस में विराजित होकर अकारक, वहीं आप देखें कि पुस्तक प्रेमी और मिष्ठान प्रेमी भी बना देते हैं। तृतीय भाव के भीतर जहां पर मंगल कारक भाव का नाश करने वाले नहीं होते और पंचम के भीतर जहां पर बृहस्पति कारक भाव का नाश नहीं करने वाले होते। ये सैद्धांतिक रूप में तो हमने कई बार सुना है, किंतु इसके पीछे का विवेचन क्या है ये जान लेना भी अत्यधिक आवश्यक हो जाता है अगर हम फल की दृष्टि के हिसाब से देखते हैं। जैसे जैसे भूमि के भीतर जाते हैं गर्मी और ताप बढ़ता है, और जैसे जैसे आकाश तत्व की ओर जाते हैं वैसे वैसे ठंडक बढ़ती है। बृहस्पति उसी आकाश तत्व के आधिपत्य को लेकर हैं। विदेश की यात्राएं, विदेश की संभावनाओं को देखने का सबसे महत्वपूर्ण जरिया है बृहस्पति। वहीं मंगल की स्थितियां आप देखते हैं तो तेज तत्व प्रधान, अग्नि तत्व प्रधान ग्रह है। अग्नि शुद्धिकरण का कार्य भी करती है, तो अग्नि कई बार तपाने और जलाने का कार्य भी करती है। सामंजस्य स्थापित होना अत्यधिक आवश्यक है। तो ये दोनों ही ग्रह जब साथ में विराजित हो जाते हैं तो बारह ही भावों में किस तरह के फल देते हैं, ये हम आज चर्चा जनित विषय के साथ में लेंगे। जहां पर बृहस्पति कर्क के भीतर उच्चस्थ हुए, वहीं मकर में नीचस्थ हुए, तो मंगल मकर के भीतर उच्चस्थ हुए और कर्क के भीतर नीचस्थ हुए, बिल्कुल रेट्रोगेटिंग पोजीशंस हैं। यहां पर फलाफल के दृष्टिकोण के हिसाब से उपचय स्थान, केंद्र स्थान, त्रिकोण है या फिर त्रिक भाव है, सप्तम भाव है, ये सब कुछ देख लेना आवश्यक हो जाता है। जो मैंने चर्चा की, आज शुरुआत की है, आप देखें कि मेष लग्न की कुंडली है, काल पुरुष की कुंडली है, चतुर्थ स्थान हृदय स्थान, जहां बृहस्पति उच्चस्थ तो वहीं पे मंगल नीचस्थ। कई बार इसे नीच भंग की संज्ञा भी दे दी जाती है, किंतु नीच भंग योग उसी स्थिति में बनता है जब यहां के राशि अधिपति अर्थात चंद्रमा सेकंड हाउस के भीतर जाकर बैठ जाए तो नीच भंग योग बनता है। इस स्थिति के भीतर जहां एक ग्रह उच्चस्थ तो दूसरे ग्रह नीचस्थ, वहां पर नीच भंग योग नहीं बन सकता। वहीं आप देखें कि दशम स्थान के भीतर मकर राशि में मेष लग्न की कुंडली हो और यह स्थिति बनती हो तो यहां पर बृहस्पति नीचस्थ हो जाएंगे, मंगल उच्चस्थ हो जाएंगे। शनिदेव अगर तुला के भीतर जाकर विराजित हो गए तो इसे हम नीच भंग की संज्ञा देंगे। इसके अलावा नीच भंग की श्रेणी के भीतर सिर्फ और सिर्फ इन ग्रहों का बैठना नहीं आ जाता। आप देखें कि ये उत्तरोत्तर बलि केंद्र और ये द्वितीय केंद्र जो कि सुख स्थान भी है, भूमि स्थान भी है, और साथ में जीवन के जो संपूर्ण मटेरियलिस्टिक लाइफ के लाभ होते हैं, मानसिक सुख जो होता है, हृदय के भीतर की तीव्र इच्छा शक्ति को परिलक्षित करने वाली जो स्थितियां होती है वो चतुर्थ स्थान से हम देखते हैं। तो सर्वप्रथम शुरुआत अगर यहां मेष लग्न की ही कुंडली हो और बृहस्पति और मंगल साथ में विराजित हों, हम यहां पर एक प्राइमा फेसी अप्रोच के साथ में इस युति की चर्चा करेंगे और उसके बाद में कोशिश करेंगे कि आगे आने वाले विषयों के साथ, आगे आने वाले एपिसोड्स के साथ प्रत्येक लग्न की संस्थितियों के साथ में भी इस युति की चर्चा करते चले जाएं। सर्वप्रथम आप देखें कि लग्न के भीतर और मेष लग्न की ही कुंडली हो, ये योगा योग बनता हो, आप देखें कि अष्टमेश सर्वप्रथम लग्न स्थान के भीतर आकर विराजित हो गए, वहीं भाग्येश भी लग्न स्थान के भीतर और व्ययेश भी लग्न स्थान के भीतर आकर विराजित हो गए। बृहस्पति और मंगल की ये युति बन जाए तो व्यक्ति का जो ऑरा है, जो पर्सनैलिटी है, वो बहुत यूनिक अप्रोच लिए होती है। कहां पर गुस्सा दिखाना है और कहां पर उसे पूर्ण रूप से नियंत्रित करके चलना है। यहां पर यह भी स्मृतियों के भीतर रहे कि कोई ग्रह वर्गोत्तम तो नहीं है नवमांश के भीतर, उसकी दशा का फलाफल तो चल रहा है, कौन से नक्षत्र की परिधि को लेकर बृहस्पति बैठे हुए हैं, राहु और केतु के नक्षत्र की परिधि को लेकर बैठे हैं लग्न स्थान में और बारह तेरह डिग्री के आसपास हैं, तब फलाफल की अपेक्षा उस हिसाब से नहीं की जा सकती। कई बार उपेक्षाएं सामने निकल कर आती है। वहीं मंगल पूर्ण रूप से स्थापित पोजीशंस के अंदर हैं, अपने ही नक्षत्र के भीतर की संचरण स्थितियों में है, पंद्रह डिग्री के आसपास हैं, सूर्य से दृष्टिगोचर होने वाली पोजीशंस के अंदर हैं, तो फल मिलने सुनिश्चित हो जाते हैं। ये दो ग्रह ऐसे भी हैं, हालांकि तीन ग्रह ऐसे टोटल हो जाते हैं जिन्हें विशेष दृष्टियां प्राप्त है। आप अगर जो सप्तग्रहीय व्यवस्था की, जो जो कि प्रकाश और तारा ग्रह है, राहु और केतु की यहां मैं चर्चा नहीं कर रहा, सप्तग्रह की व्यवस्थाओं की बात करते हैं तो तीन ऐसे ग्रह हैं जिन्हें स्पेशल दृष्टियां प्राप्त है। तो बृहस्पति और मंगल यहां बैठकर जो एक डिफॉल्ट अप्रोच में जो दृष्टि है, एस्पेक्ट है, वहां से तो देखते ही हैं, किंतु मंगल को चौथी और आठवीं, वहीं पे आप देखें कि बृहस्पति को पांचवी और नौवीं दृष्टि भी सप्तम के अलावा प्राप्त है, मंगल को भी सातवीं दृष्टि प्राप्त है जो कि डिफॉल्ट अप्रोच में है।
ऐसी पोजीशंस के अंदर ये काफी हाउसेस की एक तरह से पोजीशंस को देखने वाले होते हैं, दृष्टिगोचर करने वाले होते हैं। लग्न स्थान के अंदर बैठ गए तो सामंजस्य स्थापित करके चलते हैं। व्यक्ति को ये सबकॉन्शियस में बहुत अच्छे से मालूम होता है कि कहां तीव्रगामी होकर बढ़ना है और कहां अपनी रफ्तार का पूर्ण रूप से ध्यान रखना है, कहां पे क्रोधित होना है, किस एक्सटेंट के ऊपर क्रोधित होना है। गृहस्थ में सामंजस्य भी स्थापित होता है, क्योंकि मंगल की दृष्टि में जहां पर अग्नि तत्व की प्रधानता है वहीं पर बृहस्पति अमृत तुल्य दृष्टियां डालते हैं। जब सातवीं दृष्टि, जो कि ये गृहस्थ भाव भी है और जहां पर शुक्र कारकत्व प्राप्त होकर आगे बढ़ते हैं, ऐसी पोजीशन में जब बृहस्पति यहां पर दृष्टि डालते हैं और मंगल भी दृष्टि डालते हो तो गृहस्थ में न्यूनाधिक तलखियां देखी जाती है, किंतु वो अप्रोच समागम के साथ, सामंजस्य के साथ भी बढ़ने का कार्य करती है। पांचवी दृष्टि से जब बृहस्पति पंचम स्थान को देखने वाले होते हैं तो यहां पर वृद्धि शिक्षा के भीतर होती चली जाती है। उच्च शिक्षा की स्थितियों के भीतर भी जब खुद के ही मूल त्रिकोण को देखते हैं तो वो व्यवस्थाएं और अच्छे से परिवर्तित होकर सामने आती है। गृहस्थ में नियंत्रण रहता है। मंगल की जो अग्नि प्रधान स्थितियां हैं कई बार व्यक्ति को भूगर्भीय रिसर्च के साथ में भी जोड़ने का कार्य करती चली जाती है और बृहस्पति उसके भीतर विश्लेषण बढ़ाने का कार्य भी करते हैं। ऐसा व्यक्ति कई बार उच्च पदासीन कॉर्पोरेट कल्चर के भीतर और गवर्नमेंट कल्चर में अगर सूर्य की पोजीशंस भी हो तो काफी हद तक उत्तरोत्तर प्रगति की तरफ जाता हुआ देखा जा सकता है। यही अगर स्थिति सेकंड हाउस के भीतर बनती हो, द्वितीय जो एक तरह से आप देखिए कि द्रव्य स्थान है, द्वितीय स्थान जो कि द्रव्य है, कुटुंब है और इसके साथ में वाणी का स्थान है, यहां पर यह स्थिति बनती हो तो मंगल अकारक हुए, मंगल रिजल्ट देने वाले नहीं हुए, किंतु बृहस्पति यहां पर विराजित होकर सामंजस्य स्थापित करने का कार्य कर देते हैं कुटुंबी जनों के साथ में। वाणी से बिगाड़ भी तो वाणी से सुधार भी। बुध ऐसी पोजीशन के अंदर एक निर्णायक भूमिका निभाने वाले होते हैं। अगर वो कमजोर हुए, पाप ग्रहों से ग्रस्त हुए, तो वहां पर उनकी फितरत में और अधिक परिवर्तन आता है। किंतु जहां पर ओजपूर्ण भाषा शैली की आवश्यकता हो, जहां पर पूर्ण रूपेण ऊर्जा के साथ में किसी वक्तव्य को देने की आवश्यकता हो, सेकंड हाउस के अंदर विराजित ये युति एक निर्णायक फल देने वाली होती है। और वही स्टार कंडीशन के अंदर बुध की स्थितियों को भी देखा जाना आवश्यक होता है। सूर्य हृदय स्थान के भीतर विराजित होकर उद्वेलित तो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि सूर्य, बुध और साथ ही साथ में शुक्र की स्थितियां आसपास रहती है। तो बुध अगर पराक्रम से, कंठ स्थान से अगर कहीं ना कहीं जुड़े हुए होंगे, शुक्र जुड़े हुए होंगे, तो सूर्य, शुक्र और बुध का आसपास रहना एक तरह से नितांत हो जाता है, क्योंकि इनका परिभ्रमण ही ऐसा है। बुध कंठ के स्थान में आ जाएं, शुक्र कंठ के स्थान में आ जाएं, एक ओज और एक शैली व्यक्ति की एक प्रखरता की ओर जाना शुरू कर देती है। तो यहां सिर्फ नेगेटिविटी नहीं आती, जैसे जैसे रुपया पैसा बढ़ता है व्यक्ति कुटुंबी जनों के साथ में दूरी बनाने लगता है, लेकिन उसके खुद के जीवन में धनाभाव नहीं रहता। उसकी वाणी मां शारदा की आशीष और नेह के साथ में लगातार निखरती चली जाती है, किंतु 100 किलो दूध में एक बूंद नींबू की धार का काम करता है। यहां पे विराजित होकर मंगल का एक तरह से निक्षेपण।
और ये स्थिति कई बार बृहस्पति के द्वारा जो इतना वाणी का सामंजस्य मिलता है उसमें बिगाड़ देने का भी कार्य करता चला जाता है। वहां से स्थितियों को देखना आवश्यक। पराक्रम स्थान के भीतर अगर ये युति बनती हो और ये मित्र क्षेत्रीय स्थितियां हो और कोई भी मित्र ग्रह इनके ऊपर दृष्टि निक्षेपण करते हो, सूर्य जैसे ग्रह इनके ऊपर दृष्टि निक्षेपण करते हो, पराक्रम स्थान, उपचय स्थान, बृहस्पति के रिजल्ट कमजोर हुए, किंतु ऐसा अगर इंसान सरकारी नौकरी के साथ जुड़ा हुआ हो तो उसकी जो प्रोग्रेसिव अप्रोच है वो लगातार बढ़ती चली जाती है, उसकी जो प्रगतिशीलता है, एक्सेप्टेबिलिटी है और कर्म के प्रति प्रधानता जो है वो बढ़ती है। कैसे कि यहां विराजित होकर बृहस्पति और मंगल, आप देखें कि सर्वप्रथम तो यहां भाग्य स्थान को देखने वाले हुए, मंगल कर्म स्थान को देखने वाले हुए, बृहस्पति ने लाभ के ऊपर भी अपनी अमृतमय दृष्टि को एक तरह से निक्षेपित करके रखा और साथ में जो सप्तम स्थान है, कामकाजी जीवन को देखने का स्थान है, वहां पे भी बृहस्पति ने वृद्धि की। जब भी निर्णायक मोड़ के ऊपर लोन आदि की आवश्यकता होती है तो मंगल तीव्र ग्रामी दृष्टि से यहां पर उसे बढ़ाने का कार्य करते चले जाते हैं, किंतु भाग्य की प्रखरता और प्रबलता, प्रचुरता बृहस्पति और मंगल की इस दृष्टि के साथ में यहां पर मिलती चली जाती है। चतुर्थ स्थान में अगर ये ऐसी पोजीशन हो, अगर जो है एक तरह से शत्रु क्षेत्रीय जो है स्थितियों के भीतर ये दोनों ही ग्रह विराजे हुए हों, भूमि संबंधी विवाद मिलते चले जाते हैं। शनि जो कि पुरानी प्रॉपर्टीज के भी अधिपति हैं, उनकी पोजीशंस को देखना आवश्यक हो जाता है। कहीं बुध नेस्ट कारक स्थितियों के साथ में यही तो नहीं विराजित हैं, ये भी बहुत क्लीन अप्रोच के साथ में देखना चाहिए। किंतु माता के साथ में अगर बृहस्पति अच्छी पोजीशंस में हो तो जुड़ाव मिलता है। यहां से नौवीं दृष्टि से देखकर बृहस्पति सामाजिक सरोकारों के अंदर, मेरे पास में कई ऐसे लोग जब अपॉइंटमेंट लेकर आते हैं या फिर विश्लेषण के हिसाब से आते हैं तो ये कहते भी हैं कि बृहस्पति ने हमें इस स्थिति के भीतर सामाजिक सरोकारों से जोड़ने का काम बहुत किया, लगातार मन के भीतर देने की इच्छाएं पनपती चली गई। कई ऐसे निर्बल का सबल बनने के भीतर ईश्वर ने हमें एक विशेष नेह देकर भेजने का कार्य किया और वहां से हमने अपने जीवन को एक नई राह की ओर धकेलना भी शुरू किया। कर्म की प्रधानता यहां से बनी रहती है, किंतु उस इंसान को टाइम टू टाइम बेसिस पे गाइडेंस की आवश्यकताएं रहती है। मटेरियलिस्टिक लाइफ के प्रति व्यक्ति इतना विचलित नहीं होता। जैसे यही आप डिफॉल्ट अप्रोच में पोजीशन देख लीजिए, बृहस्पति यहां बैठकर जिस उम्र में जो सुख और सुविधाएं मिलनी चाहिए उन्हें देते चले जाते हैं, उनके भीतर वृद्धि करते चले जाते हैं, किंतु यहां पर मंगल भूमि से इतना लाभ नहीं होने देते। कई बार माता और उनके कुटुंबीजनों के साथ में विवाद भी निकलकर आता हुआ देखा गया है। मानसिक सुख की स्थितियां ऐसी पोजीशन में चंद्रमा के ऊपर भी बहुत अधिक डिपेंड करती है, क्योंकि मंगल ऐसी स्थितियों के भीतर उद्वेलित करने वाले होते हैं। चंद्रमा अगर उच्चस्थ हो, पापी ग्रहों से दृष्ट न हो, तो मानसिक सुख की एक तरह से आशा और अपेक्षा एक उम्र के बाद की जा सकती है, शुरुआती स्तर के भीतर नहीं। यहां एक पॉइंट मैं और स्किप कर गया था।
कई बार जब मंगल यहां पराक्रम स्थान के भीतर विराजित हों तो ये कारक भाव का नाश नहीं करने वाले होते। कारक भाव, कारक, कारको भाव नाशाय की थ्योरी यहां पर लागू नहीं होती। क्यों नहीं होती कि पराक्रम स्थान जो कि पराक्रम का द्योतक है, ऊर्जा का द्योतक है, मंगल वहां बैठकर अपनी ही क्वालिटी का ह्रास कैसे कर सकते हैं? और वही पंचम के भीतर जब बृहस्पति विराजित हो जाएंगे जो कि ज्ञान के कारकाधिपति हैं, आप व्यक्ति से कुछ भी छीन लीजिए, ये प्रकृति उसे शून्य के ऊपर लाकर खड़ा कर दे, किंतु उसके ऊपर ज्ञान की एक तरह से नेह है, उसके ऊपर मां शारदा का आशीर्वाद है, तो मां श्री आशीर्वाद एक समय के भीतर उन्हें देगी ही देगी। तो यहां पर ज्ञान का नाश बृहस्पति विराजित होकर नहीं कर सकते और यहां पर मंगल पराक्रम का नाश नहीं कर सकते, क्योंकि दिस इज देयर इंट्रिंसिक. स इति धार्येति धर्म, जो धारण कर लिया वही धर्म है, उसका नाश कैसे हो सकता है। तो यहां चतुर्थ स्थान की चर्चा हुई। पंचम स्थान के भीतर अगर बृहस्पति और मंगल विराजित हो जाएं और शनि की स्थितियां बहुत अच्छी हो, बुध की स्थितियां बहुत अच्छी हो, व्यक्ति टेक्निकल एजुकेशन के भीतर अगर बुध भी एक पोजीशन के अंदर हो गए, टेक्निकल एजुकेशन में नामी गिरामी स्थितियां उसे मिलती चली जाएगी। शनि मंगल का दृष्टि संबंध यहां पर हो जाए तो आप देखिए कि तकनीकी स्तर के ऊपर व्यक्ति विकासशील होगा। बृहस्पति यहां और अधिक वृद्धि करने वाले हो जाएंगे। भाग्य का संपूर्ण सपोर्ट लाभ यहां पर जो है मिलेगा ही मिलेगा। डिग्रीज भी देखिएगा, ये अति आवश्यक है। चलित की पोजीशंस भी देखना आवश्यक हो जाता है। लग्न को भी प्रधानता देते हुए चले जाएंगे बृहस्पति यहां पर। वहीं अगर सिक्स्थ हाउस के भीतर ये युति बनती हो तो सर्वप्रथम आप देखें कि जो पेट संबंधी रोग है वो मिलते चले जाते हैं। बृहस्पति कितना ही नियंत्रण करने की कोशिश करें कि हमें कोई भी मुसीबत से निकलने के लिए लोन नहीं लेना है, उसका रास्ता आसान रास्ता निकालने के लिए नहीं जाना है, किंतु मंगल ऐसे डिस्टर्बेंसेस कई बार यहां पर सामने लाकर खड़े करते हैं, व्यक्ति उससे विचलित होता है। तो इस समय बृहस्पति को और अधिक प्रबलता देने की आवश्यकताएं रहती है। कर्म की प्रधानताएं, पांचवीं दृष्टि से कर्म के ऊपर प्रधानता वो मिलती चली जाती है। कई बार विदेश से संबंधित स्थितियां उसे मिलती चली जाती है। लिक्विडिटी जितनी मिलनी चाहिए उस पर नियंत्रण भी रहता है। बृहस्पति जब भी यहाँ ट्वेल्थ हाउस को देखते हो तो आप देखिए एक बड़ी डिफॉल्ट अप्रोच है, और आप भी अनुभव करेंगे और खुद के साथ में भी अनुभव करेंगे कि रुपयों पैसों में व्यक्ति कैलकुलेटिव रहता है। और कैलकुलेट रहने के साथ में एक और जो विशेष बात है निकलकर जो सामने आती है, आप देखें कि जो सामाजिक सरोकार है, सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी है, कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी अलग है, एक पर्सनल सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी अलग है जिसे आप पीएसआर कह सकते हैं। वहां पर बृहस्पति वृद्धि करने वाले होते हैं और वही वृद्धि औचक रूप से उसके जीवन को परिवर्तित करने वाले भी कही जा सकती है। वहीं अगर आप सप्तम स्थान की स्थितियों की बात करें महिला की कुंडली के भीतर मंगली जातक ऐसा इंसान हो जाता है और बृहस्पति सप्तम में विराजित होकर इतने अच्छे रिजल्ट नहीं देते। दोनों ही कुंडलियों का मिलान अत्यधिक रूप से आवश्यक स्थितियों के साथ में करके चलना चाहिए, किंतु अगर आप उस बात के ऊपर ध्यान नहीं देते तो गृहस्थ में न्यूनाधिक तलखियां और परेशानियां देखी जा सकती है। व्यापारिक गतिविधियों के हिसाब से, व्यापारिक निर्णय के हिसाब से, किसी भी ऐसे कामकाज के हिसाब से जो मेडिकल से जुड़ा हो, एजुकेशन से जुड़ा हो, या फिर जहां पर ज्ञान की नितांत आवश्यकताएं हो, स्मार्ट वर्किंग की आवश्यकताएं हो, वहां पर सप्तम स्थान के भीतर ये स्थिति अत्यधिक हद के ऊपर महत्वपूर्ण और अच्छी कही जा सकती है। किंतु गृहस्थ एक महत्वपूर्ण कोना है। व्यक्ति अगर घर से संतुष्ट है तो बाहर जाकर वो दुनिया जीतने का काम कर सकता है, और अगर घर के भीतर से ही उसे कई दुविधाएं मिल रही है तो निर्णायक तौर के ऊपर वो डिस्टर्ब रहता ही रहता है। यहां से लग्न को पावर पूरे तरीके से मिलता हुआ देखा जा सकता है। एक स्थिति तो ये रही। साथ ही साथ में अगर आप अष्टम स्थान की स्थितियों के भीतर देखते हैं और ये जो पोजीशन है मेष लग्न की ही कुंडली हो, या फिर आप देखिए कि बृहस्पति स्वयं उच्चस्थ विराजित हो, मंगल भले ही वहां पे नीचस्थ हो, इस पोजीशन के भीतर व्यक्ति डीपर सेंसेस के रिसर्च में, एकल्ट साइंसेस के साथ में, ज्योतिष जैसे विज्ञान के साथ, कर्मकांड के साथ, ध्वनि विज्ञान के साथ में, सामुद्रिक शास्त्र के साथ में, सामुद्रिक विज्ञान के साथ में जुड़ने का कार्य करता है और इस दुनिया को कुछ न कुछ नया देता ही है। एक बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल की श्रेणी के भीतर आता है ऐसा व्यक्ति और उसका व्यक्तित्व निखरता चला जाता है। जीवन में सुख की आकांक्षाएं मिलती है, लिक्विडिटी नियंत्रित रहती है और जो हमारे घर परिवार के संबंध है वो इतने बिगाड़ की तरफ नहीं जाते। नवम भाव के अंदर आध्यात्मिक चेतनाएं प्रस्फुटित होती है, किंतु भाग्य के भरोसे व्यक्ति बैठने वाला नहीं होता। भाग्य की डोर को एक तरफ रख के कर्म की ऊर्जा के साथ में चलने का काम करता है। मंगल यहां अगर जो है कमजोर पोजीशंस के अंदर हो, बृहस्पति स्ट्रांग पोजीशन के अंदर हो, तो भी जीवन की जो यापन की स्थितियां है, रोजगार की स्थितियां है, वो अच्छे से निकलकर आगे चलती चली जाती है। इतनी दुविधाएं उसे नहीं आ पाती। अपनी रफ्तार के साथ में, अपने कामकाज के साथ में सब व्यक्ति बढ़ता चला जाता है। सरकारी तंत्र के साथ जुड़ा हो तो प्रमोशन आदि, जब दशा अंतराल हो, प्रत्यंतर हो, अंतरदशाएं चलती हो, नवमांश की स्थितियां मजबूत हो, तो वो अपने आप एक सिरे के साथ में मिलती चली जाती है। योगाभ्यास, आध्यात्मिक चिंतन उसके जीवन की गहराइयों के साथ में एक बसा हुआ बिंदु रहता है। बृहस्पति यहां अगर शानदार स्थितियों के साथ में हो तो शिक्षा, संतान सुख, संतान से सुख, क्षमताओं को धारण करने की स्थितियां जीवन में बढ़ती चली जाती है और वहीं से उसके जो भी सार गर्भित स्थितियां हैं वो उसे आगे बढ़ाने का कार्य भी करती है। दशम स्थान उत्तरोत्तर बलि केंद्र, जहां पर मंगल उच्चस्थ स्वग्रही स्थितियों के भीतर विराजित होकर कुल दीपक जैसा योग बनाते हैं, आगे बढ़ाने की तरफ लेकर जाते हैं। रोचक अगर मंगल स्वग्रही हो जाएं और साथ में उच्चस्थ हो जाएं जैसा कि इस स्थिति के भीतर होगा, रोचक योग बनेगा। यहीं पे आप देखिए कि बृहस्पति स्वग्रही हो जाएं दशम में, चारों ही केंद्रों के भीतर आप इस स्थिति को ले सकते हैं, तो उस ग्रह को वहां पर अत्यधिक पावर मिल जाता है। दशम स्थान इति उपचय स्थान इति उत्तरोत्तर बलि केंद्र, ये कर्म स्थान भी है, पिता का स्थान भी है, प्रबंधन का स्थान भी है, हृदय की इच्छा शक्ति का स्थान भी है। इतना महत्वपूर्ण स्थान है। भाग्य कई बार साथ छोड़ेगा किंतु कर्म कभी भी साथ नहीं छोड़ेगा। बृहस्पति और मंगल भले ही उच्चस्थ हो, नीचस्थ हो, भले ही नीच भंग के भीतर विराजित हो, यहां ये स्मृतियों के भीतर रखना चाहिए कि ऐसा व्यक्ति कर्म की असीम ज्वाला को खुद के भीतर लेकर आगे बढ़ता चला जाता है। Even if you are going to indulge in corporate culture, अगर आप कॉर्पोरेट कल्चर के भीतर हैं, सरकारी तंत्र के भीतर हैं, अगर आप शासन और प्रशासन के भीतर एक गहरी डोर के साथ में जुड़े हुए हैं, अगर आप आध्यात्मवेता हैं, अगर आप प्रीचर हैं, अगर आप धर्मावलंबी हैं, यदि आप रियल एस्टेट के कामकाज के साथ में भी जुड़े हुए हैं, उन सारे के सारे क्षेत्रों के भीतर कर्म की प्रधानता मिलती चली जाती है। ऐसा व्यक्ति अगर क्षेत्र विशेष के भीतर अपनी उन्नति को पाता है और उसे लगता है कि मैं कर्म करता चला जाऊं, तो एक दिन वो इस दुनिया को एक नवीन अप्रोच जरूर देता है। तो इस स्थिति को आप बहुत अच्छे से गौर फरमाएं। दशम स्थान एक बहुत अधिक महत्वपूर्ण स्थान है, सिरे से महत्वपूर्ण है। इसे हम पूरे अच्छे से अपने जीवन के भीतर समझने का कार्य करें कि क्या ऐसी युति यहां पर बनने का कार्य तो नहीं कर रही है जहां से सुख, मानसिक सुख, भूमि की स्थितियां, प्रबंधन की स्थितियां, सब कुछ बहुत अच्छे से और करीने से देखकर हम आगे चलने का कार्य कर सकते हैं। वहीं पर एकादश स्थान, यहां कारक भाव का नाश होता है, किंतु मंगल यहां बैठकर व्यक्ति को एक तरह से प्रखर ऊर्जावान कर कर, प्रखर चेतनावान करके उसके कामकाज को उससे लाभ दिलाने वाले होते ही होते हैं और वहीं पे लिक्विडिटी के हाउस के भीतर ही वृद्धि करने वाले हो जाते हैं। पंचम जो कि क्षमताओं का भाव है, स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी अगर व्यक्ति हो तो यहां उसकी क्षमताएं बढ़ती चली जाती है। गृहस्थ में जहां पर कुछ अगर बिगाड़ होता हो और बृहस्पति ऐसी दृष्टि से, नौवीं दृष्टि से देखते हो, सारी पोजीशंस को कंट्रोल करके रख जाते हैं। कई बार स्थितियां दिखती है कि सप्तम सप्तम बहुत अधिक बिगड़ा हुआ, सप्तम पाप कर्तरी के मध्य, सप्तम पूर्ण रूप से कमजोर ग्रहों के साथ में स्थापित, सप्तमेश कमजोर पोजीशंस में स्थापित, किंतु बृहस्पति अपनी अमृतमयी दृष्टि को वहां पर निक्षेपित करके कई बार पोजीशंस को कंट्रोल कर देते हैं। सामने वाली हॉरोस्कोप भी अगर बहुत स्ट्रांग होल्ड लिए हो तो ज्यादा चिंतित होने की आवश्यकताएं नहीं रहती। वहीं व्यय स्थान, द्वादश स्थान, बृहस्पति और मंगल की युति अगर यहां पर बनी तो विदेश संबंधी कामकाज के भीतर व्यक्ति उन्नति करता चला जाता है, पूरे घर परिवार और कुटुंब को सहयोग देने वाला होता है। यहां पर विदेश से रहकर देश में कई बार जमीन आदि के सौदों के अंदर भी इंडल्ज रहता है, खुद को आगे बढ़ाता है। वहां जाकर भी पराक्रम के भीतर मंगल उसके कमी नहीं होने देते, किंतु इंस्टेंट बेसिस के ऊपर ऐसे व्यक्ति को लोन से बचना चाहिए। बृहस्पति यहां पर गृहस्थ की स्थितियों को बचाने वाले नहीं होते, किंतु कामकाज के अंदर नितांत रूप से आगे लेकर जाने वाले होते हैं।
इनकी दशा अंतराल के भीतर भी बहुत अधिक ध्यान रखने की आवश्यकताएं होती है। गज दशा चल रही है, अंतरदशा चल रही है, नवमांश की स्थितियां क्या है, ये सब कुछ ध्यान रखें। जो ग्रह कमजोर हैं वहां पर उपासना पद्धतियों की तरफ जाएं, जो ग्रह स्ट्रांग होल्ड लिए हुए हैं वहां पर भी उपासना पद्धतियों की तरफ जाएं, किंतु वहां सिर्फ नेह की और एक तरह से आशीष की ही अपेक्षा करते चले जाएं। तो ये थी बृहस्पति और मंगल की युति संबंधी पूरी की पूरी चर्चाएं। उपाय जनित व्यवस्थाओं के साथ में मैं आता रहता हूं। दैनिक राशिफल है चाहे मासिक राशिफल है, ये एक सिरे के साथ में हम आपके समक्ष प्रस्तुत करते चले जाते हैं। तो अगर ये युति बन रही है, इसी अनुसार आपकी प्रकृति को भी देखने का कार्य करें और अपने कामकाज को जीवन के भीतर बढ़ाते चले जाएं, तो बहुत ही बढ़िया और अपेक्षाकृत अच्छे रिजल्ट आपके समक्ष आएंगे। मैं ऐसी ही कई और चर्चाओं के साथ समय दर समय आप सभी के समक्ष उपस्थित होता रहूंगा। तब तक के लिए हृदय से आभार और कोटि-कोटि धन्यवाद।